हेलो एवरीवन, आपका मेरे channel the EMF school में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम Series Testing Lamp बनाना सीखेंगे, जिसकी सहायता से हम ज़्यादातर इंडक्शन मोटर, फ़ैन की वाइंडिंग या ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग आसानी से चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिए और फ्रेंड्स, आप हमारे channel the EMF school को सब्सक्राइब कर कर राइट साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आपको क्या-क्या चीज़ें लगेगी Series Testing Lamp बनाने के लिए, सबसे पहले वो जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके पास एक बल्ब होना चाहिए। अभी मेरे पास 200 वैट का बल्ब नहीं है, या आप 200 वैट या 100 वैट का आपको बल्ब ले। अभी मेरे पास 200 वैट और 100 वैट का बल्ब नहीं था तो मैं इससे करूँगा, पर प्रोसेस सेम ही रहेगी, पर आपको 200 वैट या 100 वैट का आपको बल्ब लेना है। उसके बाद देखेंगे दोस्तों, ये आपके पास 2 पिन टॉप होना चाहिए, ठीक है। 2 पिन टॉप, देखिए दोस्तों, इसे 2 पिन टॉप कहते हैं, ठीक है, 2 पिन टॉप। तो आपके पास एक 2 पिन टॉप होना चाहिए। इसके बाद हमें एक पेंडेंट होल्डर लगेगा, ठीक है दोस्तों, इसे हम पेंडेंट होल्डर कहते हैं। इसमें मैंने पहले से ही वायरिंग कर दी थी ताकि हमारा टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये एक पेंडेंट होल्डर लगेगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ हम जो यूज़ करने वाले हैं वो हमको wire लगेगी, ठीक है। तो हमारे पास दो वायर्स होनी चाहिए, आप कोई भी wire ले सकते हैं, वन एम एम का आप wire ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपके पास पीवीसी टेप होना चाहिए, एक Tester होना चाहिए और एक cutter की आवश्यकता आपको पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए, सीरीज टेस्टिंग बल्ब बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक 2 पिन ले लेना है और उसको यहाँ से ओपन कर लेना है, ठीक है दोस्तों, यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप देखिए, ये आपको इस प्रकार इसमें दिखेगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक इसमें से स्क्रू ढीला कर देंगे, ठीक है। एक का स्क्रू देखिए, आप एक का, एक का स्क्रू ढीला करिए और दूसरे का स्क्रू एज it is रखिए। फिर उसके बाद क्या करना है, एक जो हमारा होल्डर होगा, देखिए एक होल्डर होगा, होल्डर का जो एक सिरा होगा उसे आपको इसमें अटैच करना है, ठीक है। आपको थोड़ा सा इसे घुमा ले लेना है और उसमें आपको इसमें डाल लेना है, ठीक है। डालने के बाद आपको यहाँ पर जो स्क्रू है इसे टाइट कर देना है, ठीक है। इस प्रकार आपको यहाँ से टाइट कर देना है और इसे हम बाहर रखेंगे, ठीक है। इस प्रकार इसको आपको दूसरे स्क्रू पे नहीं लगाना है, इसे छोड़ देना है अभी के लिए। फिर इसका जो हमारा wire होगा, देखिए ये हमारा wire है, इसमें से आप कोई भी एक सिरा को पकड़ लीजिए, ठीक है। तो मैं इस सिरे को पकड़ लेता हूँ और इस सिरे से हम यहाँ पर इसका जो पीवीसी ऊपर का जो इंसुलेशन है उसे निकाल लेते हैं, ठीक है। हम क्या करेंगे, इस इंसुलेशन को निकाल लेंगे, ठीक है। दोनों इंसुलेशन को मैंने इसमें निकाल लिया। अब क्या करना है, देखिए दोस्तों, आपको देखिए जो हमारे टू पिन टॉप का जो दूसरा सिरा था, जो दूसरा स्क्रू था, उस स्क्रू को आपको ढीला कर लेना है। देखिए इसे अनस्क्रू कर लेना है इस प्रकार। देखिए अनस्क्रू करने के बाद आपने ये दो जो wire छिले थे उसमें का एक wire को आपको इसमें डाल देना है, ठीक है। देखिए दोनों में से कोई भी एक को ही डालना है आपको इसमें, ठीक है। इस प्रकार आपको इसमें डाल लेना है और स्क्रू को टाइट कर देना है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार आपको स्क्रू को टाइट कर लेना है। तो ये हमारा काम यहाँ तक हो चुका है। उसके बाद देखेंगे इस wire को थोड़ा हम बाहर निकाल लेंगे और इस wire को भी हम थोड़ा बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद क्या करना है कि हमें ये जो टू पिन टॉप था इसे वापस बंद कर देना है। जिस प्रकार हमने खोला था उस प्रकार हम क्या करेंगे, इसे बंद कर देंगे। अब देखिए मैं पूरा स्क्रू लगा देता हूँ। क्या हो गया है कि हमारा जो टू पिन टॉप था उससे कनेक्शन हो चुके हैं। अब देखिए होल्डर से एक जो wire निकला था और एक जो हमारा दूसरे wire का जो एक सिरा था, इन सिरे को हमें क्या कर देना है, यहाँ पर जॉइंट कर देना है, ठीक है। देखिए एक होल्डर से निकला हुआ सिरा, पेंडेंट होल्डर से निकला हुआ सिरा और एक यहाँ पर हमारे पास दो wire थे, उसमें से हमने एक wire को इसमें यूज़ किया था और एक wire को एज it is रखा था। इस wire को हमें क्या कर देना है, दोनों वायर्स को मिला लेना है, ठीक है दोस्तों। ये हमारे दोनों वायर्स को मिला लेना है और यहाँ पर शॉक लग सकता है, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेपिंग कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास टेप है तो हम टेपिंग कर लेंगे। तो इस प्रकार क्या कर देना है दोस्तों, आपको यहाँ पर टेपिंग कर देनी है, ठीक है। ये हमारी टेपिंग हो चुकी है। अब देखिए ये हमारा होल्डर हो गया, पेंडेंट होल्डर, और ये हमारा टू पिन टॉप हो चुका है। अब जो हमारे ये दो दो wire बचे हैं, देखिए इसमें से ये जो दो वायर्स बचे हैं, अब हम इसे छीलेंगे, थोड़ा सा इसे खोल लेंगे। अब खोलने के बाद इसे हम थोड़ा छील लेंगे।
देखिए दोस्तों, इसे हमने छील लिया है, ठीक है। अब छीलने के बाद क्या करेंगे हम, थोड़ा सा यहाँ पर इसे ऐसे घुमा लेंगे, ठीक है दोस्तों। इसे हमने ऐसे घुमा लिया और इसे भी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे घुमा लेंगे, ठीक है दोस्तों। इसे हम घुमा लेंगे। अब हमारा Series Testing Lamp बनकर पूरा रेडी हो चुका है। अब हमें क्या करना है, सिर्फ यहाँ पर होल्डर में बल्ब को अटैच कर देना है, ठीक है। ये बल्ब को अटैच करना है। अभी आपको 100 वैट या 200 वैट का आपको बल्ब यूज़ करना है। अब मेरे पास था नहीं, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ दोस्तों, 0.5 वैट का बल्ब यूज़ कर रहा हूँ। अब हमें क्या करना है, देखिए इसे आपको किसी भी socket में इसे डाल देना है, ठीक है। तो देखिए ये मेरे पास एक ये था, इसे मैंने socket में डाल दिया है, ठीक है। और हम क्या करते हैं फिर प्लग इन। अब हम इसे क्या कर सकते हैं, मोटर की वाइंडिंग को चेक कर सकते हैं, फ़ैन की वाइंडिंग को चेक कर सकते हैं, कूलर की वाइंडिंग को चेक कर सकते हैं, कहीं शॉर्ट सर्किट है वो देख सकते हैं। बहुत सारा काम इससे हम कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, हम क्या करेंगे, यहाँ पर Continuity चेक करेंगे इस wire की, ठीक है। तो हम wire की Continuity भी इसमें चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर switch ऑन करेंगे, ठीक है, switch ऑन करेंगे। अब switch ऑन करने के बाद अगर हम दो वायर्स को यहाँ पर आपस में मिला लेंगे तब क्या होगा, हमारा जो बल्ब होगा वो ग्लो होगा। देखिए दोस्तों, जो हमारा बल्ब होगा वो ग्लो होगा, ठीक है। तो इस प्रकार क्या हो रहा है, हमारा बल्ब ग्लो हो रहा है, ठीक है। इस प्रकार हमारा बल्ब ग्लो हो रहा है। अब अगर हमें किसी भी इक्विपमेंट की अगर Continuity चेक करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे देखिए इस wire की हमें Continuity चेक करनी है। देखिए दोस्तों, इस प्रकार हम क्या कर सकते हैं, किसी भी wire को चेक कर सकते हैं। जैसे एक सिरे में हमें ये wire लगा देना है और दूसरे सिरे में हमारा दूसरा wire लगा देना है wire के इसमें। अगर ये अगर ये लाइट हमारा ग्लो हो रहा है तो इसका अर्थ क्या है दोस्तों कि इसमें Continuity है और ये wire हमारा क्या है, ओके कंडीशन में, ठीक है। और ये wire हमारा ओके कंडीशन में है। हम इसे wire चेक कर सकते हैं, कोई switch चेक कर सकते हैं। देखिए ये ऑन ऑफ करने की switch है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऑफ कंडीशन में, अगर ऑफ कंडीशन में होगा तो हमारा क्या होगा, बल्ब ग्लो नहीं होगा, ठीक है। ऑफ कंडीशन में हमारा बल्ब ग्लो नहीं होगा। अभी देखिए कौन से कंडीशन में है मुझे पता नहीं switch. तो हम क्या करेंगे, दोनों जो छोर होते हैं हमारे, देखिए इसमें दो छोर होते हैं, इसमें एक छोर में लगाएंगे, दूसरे छोर में लगाएंगे, ठीक है। तो इसमें हमारा जो लाइट है वो ग्लो नहीं हो रहा है। तो इसका अर्थ क्या है दोस्तों कि ये switch अभी ऑफ कंडीशन में है, ठीक है। switch हमारी क्या है, ऑफ कंडीशन में है। अभी हम क्या करेंगे, switch को ऑन करेंगे। ऑन होने के बाद हमारा लाइट ग्लो होना चाहिए। अगर ऑन होने के बाद अगर हमारा लाइट ग्लो नहीं हो रहा है तो इसका अर्थ क्या है दोस्तों कि ये switch ख़राब है, ठीक है। तो मैं इसे ऑन कर देता हूँ। अभी क्या होना चाहिए कि हमारा जो लाइट है ये ग्लो होना चाहिए, ठीक है। देखते हैं क्या होता है।
देखिए दोस्तों, ये हमारा लाइट आसानी से ग्लो हो रहा है। तो इसका अर्थ क्या है दोस्तों कि इसमें Continuity है। एक बार ये ऑन होता है, जब ऑन होता है तब हमारा लाइट ग्लो होता है, जब ऑफ होता है तब हमारा लाइट ऑफ होता है। तो देखिए दोस्तों, ये था हमारा आज का सीरीज़ टेस्ट। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने सीरीज़ टेस्टिंग बल्ब बनाना सीखा। इसके सहायता से हम इंडक्शन मोटर, फ़ैन, किसी भी Continuity या शॉर्ट सर्किट आसानी से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।